Hello students students welcome to GEOMETRY SCHOOL. Students आज मैं आपको surgical strike at the rate Sainik school 2022-23 ये हमारी जो सीरीज है 1000 क्वेश्चंस की, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसमें करा रहा हूँ आपको। इसका क्या कराऊंगा आज मैं प्रैक्टिस सेट नंबर 20 कराऊंगा। 19 सेट आपको करा चुका हूँ अब तक। अगर आपने 19 सेट नहीं किए उन सेट को भी कर लीजिए, क्योंकि Reasoning एक intelligence एक ऐसा सेक्शन है जिसमें जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी इतना ही आसानी से आप क्वेश्चन को वहाँ मार्क कर पाएंगे, आपको क्वेश्चन क्लिक हो पाएगा वहाँ पे। साथ में आपको बता दूं जो एग्ज़ाम की डेट है वो नाइन्थ जनवरी है। एक बात, जो फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है वो 26 अक्टूबर है। तो अपना फॉर्म फिल कर लीजिए, अपने डॉक्यूमेंट्स को रेडी रखिए, अपना फॉर्म को सबमिट करिए और अपनी तैयारी में जुट जाइए, क्योंकि अब आपका तीन महीने से कम समय होता जा रहा है। 2.5 मंथ्स के अकॉर्डिंग अराउंड आपके पास समय बचा हुआ है, तो आप अपनी तैयारी करिए। हाँ, बर्निंग क्वेश्चन देखते हैं लास्ट टाइम का। सबसे पहले बर्निंग क्वेश्चन कराता हूँ मैं। How many triangles are there in the following figure. तो इस फिगर में कितने ट्रायंगल्स हैं? तो अगर देखें तो ट्रायंगल इसमें मतलब three side, three sided close figure, इसको ट्रायंगल कहते हैं, थ्री साइडेड। तो यहाँ से आप देख रहे हो एक ट्रायंगल ये हो गया क्लियर, ऐसे ही एक ट्रायंगल ये हो जाएगा दो, एक यहाँ से हो जाएगा तीन, एक यहाँ से हो जाएगा चार, यहाँ से हो जाएगा पाँच। पाँच ट्रायंगल तो आपको सीधे सीधे नजर आ रहे होंगे इसमें, क्लियर, पाँच ट्रायंगल। लेकिन ऑप्शन में पाँच हैं, पाँच से ज़्यादा ही हैं, तो अभी और भी देखने पड़ेंगे। दूसरा, अगर मैं इसकी बात करूँ, ये एक ट्रायंगल हो गया, साफ हो गया एक ये ट्रायंगल, छः हो गए। अगर मैं इसकी बात करूँ यहाँ से, ये एक ट्रायंगल हो गया, सात हो गए, क्लियर। अब मैं अगर इसकी बात करूँ यहाँ से, ये एक ट्रायंगल हो गया, आठ हो गए। और अगर मैं इसकी बात करूँ यहाँ से, ये एक ट्रायंगल हो गया, नौ हो गए। और आपको पता है जब ट्रायंगल नौ हो गए तो इसका मतलब ऑप्शन क्या है, दस, दसवां भी हो गई कहीं ना कहीं, ठीक है। तो आंसर क्या है इसका, दस, क्लियर, आंसर हो गया इसका दस। तो आपको ये ध्यान रखना भाई, सीधे सीधे पांच तो आपको मिल ही रहे हैं। तो यहाँ से अगर एक बात करें, ये एक ट्रायंगल हो गया, ये एक पूरे वाला हो गया। सिमिलरली अगर मैं बात करूँ, यहाँ से एक हो गया ये ट्रायंगल और एक यहाँ से हो गया, ठीक है, तो ये हो गया आपका पूरा, अंडरस्टैंड। तो आपको ये ध्यान रखना है। आ, चलिए नेक्स्ट पे, अब ये क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन पेपर, ये कौन सी ईयर का है, 2020 का, 2020 का क्वेश्चन पेपर है। इसको मैं एक पार्ट आपको करा चुका हूँ, आज मैं बचे हुए क्वेश्चन कराऊंगा 114 से आगे के, 113 तक मैं आपको करा चुका हूँ। आज मैं 114 से कराऊंगा, 113 तक आपको मैं करा चुका हूँ। चलिए देखिए question, in a certain code, डीफ को क्या लिखा है ना, डीफ को, डीफ को 3587, फाइल को लिखा है 7465, आइडियल को बताना है। तो क्या रखा है इन्होंने, डीप, D E A F, डीफ, डीफ को क्या लिखा है, five eight seven और फ़ाइल को क्या लिखा है? सेवन फोर सिक्स फाइव। इस तरह के क्वेश्चन में सबसे पहले ये देखो कि भाई इनके डायरेक्ट कोड तो नहीं लिखे हुए हैं, और इसको वेरीफाई कैसे करेंगे आप? यहाँ पे देखिए ई और ई, यहाँ पे इन दोनों में कॉमन देखिए क्या क्या है। एफ इधर भी है, एफ इधर भी है, अंडरस्टैंड, एफ इधर भी है, एफ इधर भी है, ई इधर भी है और ई इधर भी है। अब पाँच और सात, पाँच और सात मतलब डायरेक्ट नंबर के, डायरेक्ट अल्फ़ाबेट के, डायरेक्ट लेटर के कोड लिखे हुए हैं। ये जो डायरेक्ट है लेटर के कोड लिखे हुए हैं। डी का कोड थ्री है, ई का फाइव है, ए का एट है, एफ का सेवन है। यहाँ से देख लीजिए एफ का सेवन आ गया, एफ का सेवन आ गया, अंडरस्टैंड। अब इन्होंने पूछा आइडियल का, I D E A L, ideal का पूछा है, तो आई का कोड कितना है यहाँ से, आई का है छः, आई का कितना है ये रहा फोर, आई का है फोर, डी का कितना है थ्री, ई का कितना है फाइव, ए का कितना है एट, एल का कितना है six, four three five eight six, four three five eight six किसमें है? Option B is the right answer, B इसका सही जवाब है। नेक्स्ट चलिए, choose the word which is least like the other words. आपको क्या है, जो उन, उन उस शब्द को चुनिए जो दूसरे शब्दों के समूह से मेल नहीं खाता, least like the words, clear. तो आप देखेंगे प्लास्टिक, वूल, पेपर और वुड, सबसे अलग क्या है? प्लास्टिक। क्यों है अलग? क्योंकि प्लास्टिक नॉन बायोडिग्रेडेबल है, प्लास्टिक कभी नष्ट नहीं होता। वूल ये डिग्रेडेबल है, पेपर डिग्रेडेबल है, वुड डिग्रेडेबल है, ठीक है, डिग्रेड हो जाते हैं, क्लियर। और प्लास्टिक क्या है? नॉन बायोडिग्रेडेबल है, इसको नष्ट नहीं, नहीं किया जा सकता। चलिए option A is the right answer. Next चलिए, रोबर, रैंडम, रेस्ट्रिक्ट, रेस्टरूम, इनमें क्या बताना है? If we arrange the words in alphabetical order which word would come at the last. ध्यान रखना ऑप्शन में लास्ट पूछा हुआ है, लास्ट, तो आपको लास्ट बताना है। तो आपको पता है आर, सब में आर पहला, पहला क्या है? आर है सब में, तो पहले से पता नहीं चल रहा है। दूसरे में ए आया है, ई आया है, ई आया और यहाँ पे ओ आया है, तो ए, ई और ई और ओ, इनमें सबसे लास्ट में कौन सा आएगा? ओ आएगा। भाई ओ की पोजीशन कितनी होती है? फिफ्टीन होती है, ये बात तो पता होगा ओ की पोजीशन भी। ई की पाँच होती है, ई की पाँच होती है और ए की तो एक होती है। तो सबसे लास्ट की पोजीशन फिफ्टीन वाले की होगी, तो मतलब रोबर की होगी, तो रोबर सबसे लास्ट में आएगा, रोबर सबसे लास्ट में आएगा। Understand, option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट, Choose the alternative that will continue the number series. ये नंबर सीरीज है, 11 लिखा हुआ है, फिर लिखा हुआ है 13, फिर 17, फिर 19, फिर 23, 25, और क्या आएगा आप क्वेश्चन में। तो यहाँ पे कितने का गैप है, 2 का, यहाँ पे कितने का गैप है, 4 का, यहाँ पे कितने का गैप है, 2 का, फिर से यहाँ पे 4 का गैप हो गया, फिर से 2 का, और फिर से कितना हो जाएगा, 4 का। और जब मैं 25 में 4 का गैप करूँगा तो 29 मिलेगा मुझे, 29। Option B is the right answer. Clear. और ये मैं प्रीवियस ईयर का एग्जाम क्वेश्चन पेपर इसलिए आपको करा रहा हूँ ताकि आपको एकदम क्वेश्चन की लैंग्वेज भी आपको पता चल जाए कि किस तरह से क्वेश्चन घुमा के पूछा जाता है, एकदम लैंग्वेज आपको अच्छे से पता हो क्वेश्चन की। E P V, choose the correct alternative that has the same relation. B M J का जो रिलेशन एच एस वाई से है, ई पी वी का किससे होगा? तो सब, सबसे पहले ई पी वी का रिलेशन एच एस वाई से है, देखिए यहाँ ई पी वी का एच एस वाई से, यहाँ से पता चल रहा है E P Y, clear. E P V, E P और वी, ई पी वी के वो लिख लीजिए आप इनके लेटर का क्या पोजीशन। ई का कितना है 5, क्लियर, पी का कितना है 16, और इसका कितना है यू, आपका वी का, आपका वी का हो जाएगा आपका भाई टी का कितना है 20, 21, 22, 22 हो जाएगा ना, 22 हो गया, ठीक है, 22 हो गया। अब H S Y, H S Y देखिए हमने एच एस और वाई, एच का कितना है भाई, अब कितना हो गया इसका 8 हो गया, एच का 8 हो गया, एस का कितना हो गया 19, क्लियर, और वाई का कितना हो गया 25। तो आप एक बात देख रहे होंगे, 5 पोजीशन थी और 8 हो गई, तो कितना प्लस 3 ऐड हुआ है, 3 ऐड कर दिया। 16 पोजीशन थी, 19 हो गई, प्लस 3 ऐड हुआ है। 22 पोजीशन थी, 25 हो गई, तो प्लस 3 ऐड हुआ है, क्लियर। तो यहाँ से आपको ये बात पता चल गई होगी। अब क्या करना है हमें, हमसे पूछा है किसका, बी एम जे का पूछा है, तो बी एम जे में क्या करेंगे हम, इनकी पोजीशन लिख लेंगे और उसमें ती, तीन ऐड कर देंगे, बी एम और जे। बी की पोजीशन 2 है, एम की पोजीशन 13 है, जे की पोजीशन कितनी है 12, क्लियर, टेन हो गई, ठीक है, 10। अब इसमें 3 ऐड करिए, जब मैं इसमें 3 ऐड करूँगा तो 5 मिलेगा। 5 किसकी पोजीशन होती है, ई की। मैं जब इसमें थ्री ऐड करूँ तो सिक्सटीन हो जाएगा। सिक्सटीन किसकी पोजीशन होती है, सिक्सटीन पोजीशन किसकी होती है भाई, पी की होती है सिक्सटीन, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। और जे में मैं आपका दस ऐड, तीन ऐड करूँगा थर्टीन हो जाएगा। थर्टीन पोजीशन किसकी होती है, एम की होती है।
Clear? तो ई पी एम मुझे मिलेगा। ई पी एम किसी में है? Yes, option C is the right answer, option C is the right answer. Clear? चलिए नेक्स्ट, वेन डायग्राम का क्वेश्चन है। वेन डायग्राम का क्वेश्चन, एक क्वेश्चन श्योर श्योर आता है। फ्लावर, लोटस और रोज, इनमें क्या रिलेशन है? आपको पता है लोटस और रोज दोनों फ्लावर है, तो फ्लावर तो आ जाएगा सबसे बाहर, फ्लावर को तो बाहर कर दीजिए। लोटस और रोज, लोटस और रोज का आपस में कोई लेना देना नहीं है, ये फिगर बनेगा, ये डायग्राम, तो ये तो option A is the right answer. Clear? चलिए question number 120, choose the alternative that has the same relationship. जो 7 का रिलेशनशिप 49 से है तो 11 का किससे होगा? तो 7 का रिलेशनशिप 49 से कैसे है? अगर मैं 7 का स्क्वायर कर दूं तो मुझे मिलता है 49, कोई डाउट नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, 11 का भी स्क्वायर करूंगा। 11 का स्क्वायर करने से मुझे मिलेगा 11 इंटू 11, और 11 इंटू 11 कितना होता है? 121। Understand? 121। D is the right answer. Clear? चलिए, choose the word which is least like the other word in the group. कुछ कलर्स लिखे हुए हैं, ग्रीन, पिंक, इंडिगो, वाइट, तो इनमें कौन सा अलग है? तो आपको पता है रेनबो का कलर क्या होता है? विगबियोर होता है ना, V B Y O R, VIBGYOR. तो वी कितना हो गया? वायलेट हो गया, वायलेट तो है यहाँ पे, इंडिगो भी है, ग्रीन भी है, पिंक है यहाँ पे, पिंक नहीं है, पिंक रेन, रेनबो का कलर नहीं है, तो ये हो गया पिंक, बिल्कुल डिफरेंट है। Understand? Pink is the odd one, तो option B is the right answer. चलिए ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। X is the brother of the son of Y son, तो ये वाई है, वाई का सन ये हो गया, Y son, son of Y son son, इसके भी सन का भी ये, और इसका ब्रदर है एक्स, ये है एक्स। अब पूछा है एक्स रिलेटेड टू वाई, तो एक्स कैसे है वाई से रिलेटेड, तो क्या दिख रहा है आपको? ये, ये इस, इसका बच्चा है, इसके बच्चे का बच्चा तो कौन हो गया? ग्रैंड सन। क्या हो गया? ग्रैंड सन। तो grandson, option C is the right answer. चलिए next, area of rectangle is 48 metre square if the length is 6 metre. देखिए मैथ्स का क्वेश्चन लग रहा होगा, अर्थमेटिक का क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन एक्चुअली क्या है, कुछ ये कॉमन सेंस के क्वेश्चन होते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। तो एरिया कितना दे रखा है आपको? एरिया क्या होता है रेक्टेंगल का? एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। तो अब एरिया हमें बता रखा कितना है, 48।
और लेंथ हमें दे रखी है 6। अब पूछा ब्रेथ कितने हो, तो मैं ब्रेथ को इंटू बी कर लेता हूँ, अंडरस्टैंड। अब ये 6 है तो इससे डिवाइड होगा, कितना आएगा 8, तो बी की वैल्यू ब्रेथ कितनी आ जाएगी 8 metre. Option D is the right answer. Next चलिए, the priest told the devotee the temple bell is rung at regular interval of 45 minutes. क्या होती है वो? 45 मिनट्स के रेगुलर इंटरवल रंग करती है। The last bell was rung, ring rang rung, ये होते हैं रिंग, रिंग होता है बजना, रैंग उसकी सेकंड फॉर्म और रंग हो गई थर्ड फॉर्म। रंग 5 मिनट्स एगो, वो क्या है 5 मिनट पहले उसको बजी है वो। The next bell is due to be rung at 7:45। अब आप ये देखो कि नेक्स्ट बेल है 7:45 पे बजेगी, तो उससे पहले कब है? 7 बजे बजे, 7 बजे बजनी चाहिए। At what time did the priest give the information to the devotee. और जब ये प्रीस्ट ने बताया कि उसने ये बताया कि 5 मिनट पहले बेल बजी है, तो मतलब वो सात बज के पाँच मिनट पे उसने बताई होगी, सात बज के पाँच मिनट पे, सात बज के पाँच मिनट पे बताई होगी, तभी तो भाई पहली, अब अगली सात, सात पैंतालीस पे होना है, तो इससे लास्ट वाली सेवन, सात बजे बजेगी। और प्रीस्ट ने इन्फॉर्मेशन बताया कि भाई 5 मिनट पहले बेल बजी है, तो मतलब 7 बजे बजी होगी ना, 7 बजे, तो मतलब तो सही आंसर क्या है 705। इंफॉर्मेशन प्रीस्ट ने, प्रीस्ट ने इन्फॉर्मेशन कब दी? 705 पे, तभी तो 5 मिनट पहले 7 बजे बजनी चाहिए वो, अंडरस्टैंड। तो option A B is the right answer. चलिए next, in a certain code M B S is coded as O D U, then B R L will be coded as. तो बिल्कुल अगेन वही क्वेश्चन आ गया, एम बी जो मैंने कराया था, पोजीशन लिख दीजिए, एम की कितनी है 13, बी टू, एस कितना है 19, ओ डी यू, ओ डी और यू, ओ की कितनी है 15, डी की कितनी है 4, यू की कितनी है 21। आप क्या नोट कर रहे हैं, आप इसमें प्लस टू ऐड कर दीजिए, 13 में प्लस टू ऐड कर दिया मुझे 15 मिल गया, 2 में प्लस टू ऐड कर दिया मुझे 4 मिल गया, 19 में प्लस टू ऐड कर दिया मुझे 21 मिल गया, तो मतलब प्लस टू ऐड हो रहा है। अब आपको क्या करना है, बी आर एल का लिखना है, बी आर और एल। तो बी का कोड कितना होता है 2, क्लियर, आर का कितना होता है 18, एल का कितना होता है 12, अंडरस्टैंड। अब इसमें क्या करिए, 2 ऐड कर दीजिए, टू ऐड कर देंगे तो फोर, फोर किसका हो जाएगा, डी का। इसमें आप टू ऐड कर देंगे ट्वेंटी, ट्वेंटी कितना हो जाएगा, टी का। आप इसमें टू ऐड कर देंगे तो फोर्टीन, फोर्टीन किसका हो जाएगा, एन का। तो डी टी एन किसमें, ए की ऑप्शन में D T N, option A is the right answer. Clear, option A is the right answer. Next चलिए, अब आइए burning question of the day. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, Sainik school के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ट्राई करिए, देखते हैं कितने स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जवाब देते हैं। इस तरह के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। अगर आप Sainik school की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इन प्रीमियम कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। ये हमारा परमवीर कोर्स है, इसमें आपको कॉन्सेप्ट वीडियो के साथ सब कुछ पैकेज मिलता है। अगर आप चाहते हैं सिर्फ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो तो महावीर या वीर पैक को अवेल करिए, इनसे आपके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाएगी। साथ में सिमिलरली ये नाइन्थ क्लास के कोर्सेज है हमारे, कीर्ति, सूर्य और अशोक, इनको भी अवेल कर सकते हैं जो आपकी डिमांड है। इनमें आपको क्या-क्या मिलता है, कॉन्सेप्ट वीडियो मिलती है, टॉपिक वाइज क्विज मिलती है, मिक्स क्विज मिलती है, सैंपल पेपर मिलते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर मिलते हैं, लाइव टेस्ट, मॉक टेस्ट सब कुछ मिलता है इनमें। पेन ड्राइव कोर्स को अवेल कर लीजिए अगर आपका, अ, इंटरनेट अच्छा नहीं है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक जरूर कर लीजिए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि 1000 क्वेश्चन की ये सीरीज टिल एग्जाम चलती रहेगी। आपके प्रैक्टिस क्वेश्चन जितने ज़्यादा हो जाएंगे उतना ही सही है। और बेल आइकन पे क्लिक कर लेंगे तो आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहेगा इसका कि भाई ये वीडियो नंबर ये आ गया, सेट नंबर ये आ गया है, 800 हमारा सेट अलग है, zero to hero batch, maths marathon, ये अलग सीरीज हमारी सारी है। तो इन सब चीज़ों का आपको फ़ायदा मिलता रहेगा। आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, अपने लैपटॉप कंप्यूटर से भी पढ़ सकते हैं। आप आप हमें window W W dot GEOMETRY SCHOOL dot in E O U R L आप डालेंगे तो आपको आप विंडो पे भी पढ़ सकते हैं। ये हमारे ऑफिशियल नंबर है, इन नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन Sainik school रिगार्डिंग चाहिए। सो स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.